तो मणिपुर और गोवा में बहुमत न होने के बावजूद BJP का मुख्यमंत्री बन गया है, मगर दो राज्य जहाँ पर बहुमत है वहाँ पर शून्य है। हम बात कर रहे हैं यूपी की, और यूपी में कौन बनेगा मुख्यमंत्री उसको लेकर सवाल अभी भी बना हुआ है। आपके बाद सब सामने सिलसिलेवार तरीके से हम तमाम दावेदार बता रहे हैं। सबसे बड़े दावेदार तो संभवतः गृह मंत्री राजनाथ सिंह हैं, जो पहले भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं। योगी आदित्यनाथ एक विवादास्पद चॉइस हो सकता है। दूसरा नाम ये, इसके अलावा मनोज सिन्हा गाजीपुर से सांसद का नाम बार-बार लिया जाता है कि क्या मनोज सिन्हा अगले सीएम होंगे। इसके अलावा केशव प्रसाद मौर्य प्रदेश अध्यक्ष और ओबीसी पृष्ठभूमि के केशव प्रसाद मौर्य भी एक दमदार दावेदार माने जा रहे हैं। तो ये तमाम नाम हैं और अब ये नया नाम सामने उभर कर आ रहा है, Suresh Khanna. यूपी में रेस में सबसे ताजा नाम जुड़ा है Suresh Khanna का, जो कि शाहजहांपुर के विधायक Suresh Khanna का नाम है, जो शाहजहांपुर से विधायक हैं। Suresh Khanna आठवीं बार विधायक चुने गए हैं। ABP NEWS से खास बातचीत में Suresh Khanna ने कहा कि पार्टी का नेतृत्व जो भी जिम्मेदारी देगा उसे वो पूरी क्षमता से निभाएँगे।
उत्तर प्रदेश में विपक्ष में विधानमंडल दल के नेता रहे Suresh Khanna हमारे साथ हैं। हालाँकि अब चीज़ें बदल गई हैं, अब BJP सत्ता में आने वाली है, लेकिन हम Suresh Khanna जी से बात करेंगे। सुरेश जी, आप लंबा अनुभव है आपका राजनीति में, कई बार के आप विधायक हैं। इस बार जो उत्तर प्रदेश में विजय मिली है BJP को, इस महाविजय के पीछे आप क्या मानते हैं, मोदी वेव है या फिर बीएसपी और सपा से नाराज लोगों की जनाकांक्षाओं का प्रकटीकरण है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा के चुनाव में अभूतपूर्व जीत मिली, तीन बटे चार बहुमत मिला, उसके पीछे लोगों का, प्रदेश की जनता का माननीय मोदी जी के प्रति अटूट विश्वास कि मोदी जी इस देश के लिए, इस प्रदेश के लिए बेहतर करेंगे, अच्छा करेंगे। दूसरी बात, माननीय अमित शाह जी की जो टिकट वितरण की प्लानिंग थी और जो रणनीति थी, साथ ही कार्यकर्ताओं का अथक परिश्रम। कि चौ
लेकिन आपको लग रहा है कि इतना बड़ा बहुमत आया है, इस बहुमत को संभालने के लिए किसी अनुभवी नेता को मुख्यमंत्री तौर के तौर पर लाना चाहिए, या फिर ये मानकर कि कोई तो पहली बार मुख्यमंत्री बनता ही है, किसी नए चेहरे को भी सामने लाया जा सकता है?
देखिए, ये विशेषाधिकार केंद्रीय संसदीय बोर्ड का है। जो फैसला केंद्रीय संसदीय बोर्ड करेगा वही स्वीकार होगा।
लेकिन आमतौर पर देखा जाता है कि जब भी आ, विपक्ष से जब भी चुनाव होता है तो विपक्षी पार्टी में जो विधान दल, विधानमंडल दल का नेता होता है या जो प्रदेश अध्यक्ष होता है, दावा उसका मजबूत माना जाता है मुख्यमंत्री पद के लिए जब वो सत्ता में आते हैं।
देखिए, ये आपकी बात अपनी जगह पर हो सकती है, लेकिन ये केंद्रीय संसदीय बोर्ड ही इसका फैसला करेगा और विधानमंडल दल, इसमें व्यक्तिगत राय का कोई महत्व नहीं है। और जहाँ पर अगर राय देना भी होगी तो उचित फोरम पर राय भी दे भी दी जाएगी, लेकिन ये पूरी तरीके से केंद्रीय संसदीय बोर्ड ने अपना जो भी मानस बनाया हो, जो पैरामीटर्स बनाए हो और जो भी उनकी रणनीति हो इस संबंध में, हम पूरी तरीके से उसको सहर्ष स्वीकार करेंगे।
लेकिन जो थ्योरी चल रही है, दो तीन थ्योरी चल रही है, एक ये चल रही है कि बड़ा स्टेट है, कई जटिलताएं हैं, ऐसे में अनुभवी लीडर को लाना चाहिए। एक थ्योरी चल रही है कि बड़ी तादाद में जो पिछड़ा वर्ग है वो BJP के साथ आके खड़ा हुआ है, इसलिए पिछड़ा कोई पिछड़े वर्ग से मुख्यमंत्री होना चाहिए। और एक तीसरी थ्योरी चल रही है कि ये जो चुनाव है वो जात पात से ऊपर उठकर आ, लोगों ने वोट किया है BJP को, तो इसलिए कास्ट न्यूट्रल मुख्यमंत्री चेहरा भी हो सकता है जो ना ठाकुर हो, ना ब्राह्मण हो, ना दलित हो, ना पिछड़ा हो। तो ये जो तीसरी वाली थ्योरी है इसमें आपका चेहरा फिट बैठता है।
देखिए, माननीय अमित शाह जी ने इस बात को क्लियर किया है, उनसे भी ये पूछा गया था कि योग्यता के आधार पर मुख्यमंत्री का चयन करेंगे और हम अपने नेतृत्व पर पूरी तरीके से भरोसा करते हैं, पूरा विश्वास है, पूरे प्रदेश की जनता ने उन पर विश्वास व्यक्त किया है और मैं समझता हूँ कि उचित समय पर उचित फैसला ही होगा।
तो जो योग्यता का आधार है उसमें अनुभव भी है, लंबा राजनीतिक अनुभव भी है, आ, मंत्री के तौर पर भी काम करने का अनुभव है, विपक्ष के तौर पर भी काम करने का अनुभव है।
साढ़े सात साढ़े सात बरस।
तो आपका ये कुल अनुभव कितने साल का होता है?
देखिए, जहाँ तक मेरे अनुभव का सवाल है तो मैं आठवीं बार विधायक चुना गया हूँ लगातार, और मेरी बिरादरी के वोट भी हमारे क्षेत्र में 2000 से ज़्यादा नहीं हैं, तो हमारे क्षेत्र ने कई रिकॉर्ड बनाए।
तो कास्ट न्यूट्रल वाला फैक्टर भी आपके साथ।
देखिए, मेरे साथ जो चीज़ें हैं वो अलग बात है, लेकिन मुख्यमंत्री के चयन में मैंने पहले भी आपसे कहा कि माननीय जो केंद्रीय संसदीय बोर्ड का फैसला होगा, माननीय अमित शाह जी का जो निर्देश होगा, माननीय प्रधानमंत्री जी का वो हो, जो फैसला होगा वो सभी को स्वीकार होगा, ये बिल्कुल सही है।
बारह तारीख को आपकी प्रधानमंत्री से मुलाकात होनी थी, आप लखीमपुर से निकले भी थे, क्या मुलाकात हो पाई आपकी?
जी नहीं,
अच्छा, आप क्या लेट पहुंचे दिल्ली?
<laughs> अब इस बात को यहीं छोड़ दीजिए।
अब मैं एक आखिरी सवाल आपसे लूँगा कि अगर पार्टी आपको जिम्मेदारी देती है और कहती है कि आप मुख्यमंत्री बनिए, तो आप उसके लिए तैयार हैं?
देखिए, मैं पार्टी का एक निष्ठावान सिपाही हूँ।
और जो जब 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 पार्टी ने जो जो ज़िम्मेदारी मुझे दी 91 से माननीय कल्याण सिंह की सरकार में मैं मंत्री रहा। उसके बाद 2003 तक जब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही, तब तब मैं सरकार में रहा। मैं मंत्री रहा, मैं उत्तर प्रदेश का प्लानिंग मिनिस्टर रहा हूँ और कई विभागों का इंडिपेंडेंट चार्ज भी रहा है। इसलिए जो भी ज़िम्मेदारी जब पार्टी ने दी, उसको हमने बखूबी और पूरी निष्ठा के साथ निभाई और आगे भी पार्टी जो ज़िम्मेदारी देगी, एक सिपाही और सैनिक की भांति हम पूरी निष्ठा और शिद्दत के साथ उसको निभाएँगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो Suresh Khanna जी का कहना है कि वे आठ बार विधायक चुने, आठवीं बार विधायक चुने गए हैं। लंबा उनका सरकार में रहते हुए कामकाज का अनुभव है और पार्टी अगर कोई भी ज़िम्मेदारी देती है, पहले भी जो ज़िम्मेदारी दी और भविष्य में भी कोई ज़िम्मेदारी देती है, तो उसको एक सैनिक की तरह, पार्टी के एक सच्चे सिपाही की तरह स्वीकार करने के लिए तैयार है। विकास भदौरिया, ABP NEWS, दिल्ली।
और आइए एक बार फिर तमाम दावेदार आपके सामने हम फिर से रखना चाहेंगे। गृह मंत्री राजनाथ सिंह एक बड़ा दावा पेश कर रहे हैं, मगर सवाल यह कि क्या वो दिल्ली से लखनऊ जाना चाहेंगे। योगी आदित्यनाथ, ये भी एक नाम सामने उभर कर आ रहा है। इसके अलावा मनोज सिन्हा गाजीपुर से सांसद हैं, वो भी हैं, और केशव प्रसाद मौर्य ओबीसी पृष्ठभूमि के हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं। और अब ये आखिरी नाम जिनका इंटरव्यू आपने अभी अभी देखा, Suresh Khanna शाहजहांपुर से विधायक हैं। तो ये तमाम नाम, पाँच नाम, क्या इनमें से कोई मुख्यमंत्री होगा या फिर कोई छठा नाम जिसकी आप और हम कल्पना भी नहीं कर सकते?